Good afternoon students students हम थर्ड क्लास का हिंदी सब्जेक्ट कर रहे हैं, जिसमें आज हमारा बारहवां पाठ है। बारहवां पाठ कबीरदास द्वारा रचित कुछ शिक्षाप्रद दोहे हैं। कबीरदास जी क्या कहते हैं? वृक्ष कभू नहीं फल बखै, नदी न संचय नीर, परमार्थ के कारणे साधु न धरा शरीर। वृक्ष कभी नहीं फल भखै, अर्थात वृक्ष कभू नहीं कभू नहीं, कभी नहीं फल बखै, फल बखना खाना। वृक्ष कभी अपने फल स्वयं नहीं खाता है। नदी न संचय नीर, और नदी अपना नीर नीर पानी, नदी अपना पानी समय के लिए संचित संचित करना, एकत्रित करना, इकट्ठा करना, और नदी अपना पानी समय के लिए इकट्ठा नहीं करती है। उसी प्रकार से परमार्थ के कारणे साधु न धरा शरीर, साधु महात्मा भी परमार्थ के लिए, दूसरों के हित के लिए, दूसरों के भलाई के लिए ही अपना शरीर धारण करते हैं। तो इस दोहे में कबीर दास जी ने परमार्थ की शिक्षा दी है, हमें दूसरों की भलाई करने की शिक्षा दी है। कबीर जी कहते हैं कि वृक्ष कभी अपने फल समय नहीं खाते हैं, अर्थात दूसरों के लिए ही वृक्ष मीठे फल तैयार करते हैं। इसी प्रकार से नदियां भी अपना जल समय नहीं पीती हैं, नदियां भी दूसरों के जीवन देने के लिए, दूसरों की प्यास बुझाने के लिए ही अपना ठंडा स्वच्छ जल देती हैं। और इसी प्रकार से जो महात्मा सज्जन लोग होते हैं वो भी दूसरों की भलाई के लिए ही इस संसार में आते हैं, अपना शरीर धारण करते हैं। अगला दोहा क्या है? ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, ओरन को शीतल करे आपू शीतल होए। यहाँ पर कबीर जी ने मीठी वाणी बोलने की, मीठी बोली बोलने की सलाह दी है। कबीर जी कहते हैं कि हमें ऐसी बोली बोलनी चाहिए, ऐसी वाणी, ऐसी बोली बोलनी चाहिए जो मन का आपा खोए, जिससे मन का आपा घर, जो घमंड क्रोध जो है समाप्त होता है। ओरन को शीतल करे, जो दूसरों को भी शीतलता शांति प्रदान करे, आपू शीतल और समय का मन भी शांत हो। अर्थात हमें ऐसी मीठी वाणी बोलनी चाहिए जिससे हमारे मन का घमंड और हमारे मन का क्रोध शांत हो, जो दूसरों को भी शीतलता प्रदान करे, दूसरों को भी अच्छे लगे और समय का मन भी शांत करे।
आगे कबीर जी कहते हैं कि रूखा सूखा खाई के ठंडा पानी पीऊ, देखी पराई चोपड़ी मत ललचावे जीव। क्या कहते हैं कि हमें दूसरों की चुपड़ी पराई पराई मतलब दूसरों की चुपड़ी, दूसरों की चुपड़ी हुई रोटी देखकर मत ललचावे जीव, हमें जीव नहीं ललचानी चाहिए, हमारी जीव को लालच नहीं करना चाहिए। अर्थात दूसरों का धन दौलत देखकर, दूसरों का सुख देखकर हमारे मन में लालच नहीं आना चाहिए। रूखा सूखा काई के ठंडा पानी पी, हमारे पास जो भी जितना भी है उसी को खाकर हमें संतुष्ट होना चाहिए, ठंडा पानी पीना चाहिए। हमारे पास रूखा सूखा जो भी है उसी को खाकर संतुष्ट होना चाहिए। दूसरों का अच्छा भोजन देखकर, चुपड़ी रोटी देखकर हमें जीव जीवा नहीं ललचाने चाहिए। अर्थात इसका क्या अर्थ हुआ? इसका अर्थ हुआ कि हमें कभी भी दूसरों की धन दौलत और सुख देखकर लालच नहीं करना चाहिए, बल्कि हमारे पास जो कुछ भी है उसी से संतुष्ट और शांत रहना चाहिए। आगे क्या कहते हैं? दुर्बल को न सताइए जा की मोटी हाय, मोई खाल की खांस से, मोई खाल की खांस से सार भस्म हो जाए। यहाँ पर कबीर जी कमजोर व्यक्ति को कष्ट न देने की सलाह दे रहे हैं। कबीर जी कहते हैं कि दुर्बल को, कमजोर व्यक्ति को कभी सताना नहीं चाहिए। जाके मोटी हाय, इससे उसकी उसकी क्या लगती है? बददुआ लगती है। हाय लगना बददुआ लगता है। हमें कभी भी किसी कमजोर निर्बल व्यक्ति को सताना नहीं चाहिए, क्योंकि इससे हमें उसकी बददुआ लगती है। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार मुई खाल की खांस से, मुई मरी हुई खाल की चिमनी से सार भस्म हो जाए, सार लोहा को पिघला जाता है। तो बच्चों, लोहा जो होता है, वे लोहा का ये काम करते समय, पिघलाते समय खाल का बना हुआ ही, जैसे एक ये जो चमड़े का बना हुआ एक चिमनी से रखते हैं, जिससे उसको हवा देते हैं और वो पिघलता है। तो इसी प्रकार क्या कहते हैं कि जिस प्रकार से मरी हुई खाल से लोह तत्व भी भस्म हो जाता है, नष्ट हो जाता है, उसी प्रकार से किसी कमजोर व्यक्ति को सताने से उसकी बड़ी बद्दुआ लगती है। आगे कबीर जी क्या कहते हैं? आगे कहते हैं, कबीरा हरि के रूठते गुरु के शरणे जाए, कह कबीर गुरु रूठते हरि नहीं होत सहाय।
यह कबीर जी गुरु के महत्व को बताते हुए कहते हैं कि यदि हरि रूठ जाता, यदि भगवान हमसे रूठ जाता है, किसी कारण से भगवान नाराज़ भी हो जाएँ, तो गुरु के शरण जाए तो हम गुरु के पास जा सकते हैं। यदि किसी कारण से भगवान हमसे नाराज़ हो जाते हैं, रूठ जाते हैं, तो हम गुरु की शरण में जा सकते हैं। कह कबीर गुरु रूठते, लेकिन यदि अगर गुरु ही हमसे रूठ जाते हैं, नाराज़ हो जाते हैं, हरि नहीं होत सहाय तो हमें भगवान भी हमारी सहायता नहीं करते। तो इस प्रकार से हमें गुरु को कभी नाराज़ नहीं करना चाहिए। यहाँ पर गुरु के महत्व को बताया गया है। आगे क्या कहते हैं? टूटे सुजन मनाइए, जो टूटे सो बार, रहीमन फिर फिर पोइए, टूटे मुक्ता हार। यहाँ क्या कहते हैं कि यहाँ पर सज्जन व्यक्तियों के महत्व को बताते हुए कहते हैं कि हमें सज्जन व्यक्ति की संगति किसी भी हालत में नहीं छोड़नी चाहिए। यदि सज्जन व्यक्ति, अच्छा व्यक्ति हमसे नाराज़ भी हो जाए तो उसे मनाना चाहिए। टूटे सौ बार, यदि वो सौ बार हमसे नाराज़ होता है तो सौ बार ही हमें उससे मनाना चाहिए। रहीमन फिर फिर पाइए, टूटे मुक्ताहार कोई। यदि मुक्ताहार की माला यदि हमें हमसे टूट जाती है तो बार बार टूटने पर हम उसे बार बार पिरोते हैं, धागे में से उसको पिरो लेते हैं, उसको फेंकते नहीं क्योंकि वो कीमती होती है। इसी प्रकार से सज्जन व्यक्तियों की संगति भी हमें किसी हालत में नहीं छोड़नी चाहिए। यदि वो बार बार हमसे रूठते हैं तो हमें भी बार बार उनको मनाना चाहिए। साहब से सब होत है, बंदे से कुछ नहीं, राई ते पर्वत करे, पर्वत राई माही। यहाँ कवि कहते हैं कि परमात्मा ही सब कुछ कर सकते हैं, साहिब भगवान भगवान से ही सब कुछ संभव होता है, बंदे से कुछ नहीं। बंदा जो होता है भगवान का बंदा भक्त से कुछ कार्य संभव नहीं होते, भगवान ही सब कुछ करता है। भगवान के बनाए हुए बंदे से कुछ कार्य संभव नहीं है। राई ते पर्वत करे पर्वत राही माई। भगवान अपनी लीला के द्वारा राई से के एक छोटे से दाने से भी पर्वत बना सकते हैं। अर्थात भगवान यदि हम पर कृपा करें तो हमें बहुत अधिक सफलता प्रदान कर सकते हैं। पर्वत राही माही और पर्वत से राही कर सकते हैं, अर्थात भगवान की कृपा से भी सभी कार्य संभव हैं।
आगे क्या कहते हैं? निज भाषा उन्नति अह सब उन्नति को मूल, बिनो निज भाषा ज्ञान के मिले नहीं ये को सुल। यहाँ कबीर जी अपने स्वयं की मातृभाषा का महत्व देते हुए कह रहे हैं कि अपनी मातृभाषा जो है यही उन्नति का मूल कारण होती है, उन्नति का जो विकास का कारण बनती है। निज भाषा उन्नति है, अपनी निज भाषा से ही विकास संभव है। सब उन्नति को मूल अपनी मातृभाषा ही सभी प्रकार की उन्नति का कारण होती है। बिनो निज भाषा ज्ञान के, अपनी भाषा के ज्ञान के बिना मिटे नहीं ये सुल, हृदय की पीड़ा समाप्त नहीं हो सकती। यहाँ पर कबीर जी समय के अपने मातृभाषा का महत्व बता रहे हैं। तो यहाँ पर बच्चों हमने कबीर जी के दोहों से अनेक प्रकार की शिक्षा ली है। पहले आप इनको ध्यान से पढ़ेंगे और फिर नोट करेंगे।